ये ले भाई साथ एक किलो मुंख भली आपकी भाई जान ये एक किलो से काम लग रही है ओ भाई साथ ये आप कैसी बातें कर रहे है इसलिए मैंने आपको पहले चेक कराया और ये अलेक्टराने कंडा है इस पर भाई मानगी नहीं हो सकती अच्छा भाई दैस क्यों कर रहे हो ये बताओ कितने पैसे है ये हुई ना बात पांच रपे आदो ये लो भाई साब हाँ भाई कैसा चर्रे काम पॉरे पैसे कॉरे दे देता हूँ ये भी इंप्रैस रहेगा और मेरा काम भी चलता रहेगा उस्ताजी एक किलो मुंखफली भी की है पांच और बै की अरे वाज छोटे तू तो इमानदार लड़का निकला सर्दिया निकाल ले गर्मियों में मैं फलूदा लगोंगा उसमें भी आपको रखूंगा हाँ हाँ उस्ताजी क्यों नहीं बच्पन से ही इमानदार लड़का हूँ मैं तो देखता जा बास अगले दिन यार आज तो कोई गाग भी नहीं आ रहा तू ऐसा कर मुझे मुंखफली दे मैं चलूँ अरे बुद्धू पागल तो नहीं हो गया हमने उस्ताद को बेनिफिट बराबर देना है जो लूटना है कस्टमर को लूटना है ताके इस रेड़ी पे ज्यादा से ज्यादा चल सके आगे फलूदे का मोस हमार है वहाँ भी तो पईबान गया करनी है ना चिंजा कर कुछ वे ये तो मैंने सोचा ही नहीं था तू तो बड़ा हराम ही निकला रहे चलो कस्टमर का इंतजार करते हैं दुआ कर यार कोई कस्टमर आ जाए माईस आप मोंग पनी देदा है हां देखें भाई साब एक किलो पूरा है उलू के पटे क्या कर रहे हो तुम उस्ताद कुछ नहीं कर रहा था भला हुई है रुक बे रुको तुम किदर मुझे तुमारी सारी गेम का पता था हां वो कैसी है यह लड़का तो बालो की बर्बादी कर रहे है बालो मेरा बच्पन का यहार है उसको लुटने नहीं दूंगा बालो को बताऊंगा बालू, तुझे पता है क्या है? जो निया लड़का खड़ा किया न दुकान पर, वो लड़का सही नहीं है, वो तेरी दुकान दारी खराब कर रहे हैं वो कैसे? वह ऐसे जब वह कस्टमों को मुफली देता है ना उसमें से आधी निकाल के अपनी दोस्त को दे देता है ये तू क्या कह रहा है मैंने अपनी आँखों से देख्या आप ये दिखाऊ आज आओ देखते है इसकी ऐसी तैसी यार इसका दोस्त तो भाग गी है मैं ऐसे रंगे हाथों पकड़ूगा नहीं साले शाला तेरा कख न रहे हमें फसा ओ उस्ताजी इस बार माफ कर दो पक्का वादा एंद ऐसा कभी नहीं करूगा कुटे की दूम को जित्रा पत्थर के नीचे रखो सीधी नहीं होती